इंदी को ले करके आपने एक मकाम बनाया डक्षिन तक की यात्राइक लिवाशा है कि व्यक्ति या व्यक्ति के समूह को परिवार करते हैं तो व्यक्ति के समूह में समूह दो से कम में तो फिर बहुत बड़ी बात है और कहते हैं कि डिगरी जब आप से एक सही समय पे लेते हैं संप्रिक्त किया और परिपक को भी किया जो मुझे लोग पूरी अप्रा दिला अस्टम और नवमवर्ग में पढ़ने वाला लर्का जब उसके जीवन की अंग्राईया लेने लग जाती है किशोर आवस्था में और योवनारंब जब होता है उससे मैं कई तरह के ख्याल आते हैं उस एज़ बे एक किशोर को ये ख्याल आता है कि मद्द्पदलू पी समास का मैं यहां पे उप्यूग करूँ अपने नाम की शर्थक्ता बनाओगा अपने नमस्कार एक नए सिर्णकला की शुरुआत कर रहा हूं इस उम्मीद के साथ कि आप सबों को पसंद आएगी है मुहिद्धिन नगर नामा मुहिद्धिन नगर नामा के अंतरकत हम ने सोचा कि महिद्धिन नगर के स्चेत्र से जो भी कला के शेतर में, चाहे फिर साहित्य के शेतर में या फिर सिक्षा के शेतर में, जिन्हों ने अपना एक अलग मकाम बनाया है, इस मंच से हम उन्हें लाएं और उनका साक्षातकार, उनका जीवन दर्शन, आपके समक्षे फरस्तूट करें, तो आज चलिए हम आपको प पिर राज जस्तर की बात करें, खाश के हिंदी को ले करके, इन्होंने जिला ही नहीं, वरन राज जे ही नहीं, वक्ति अंतरास्टी अस्तर तक इन्होंने अपना नाम कमाया, और हिंदी को अंतरास्टी अस्तर तक पहुँचाया, दक्षिन में हिंदी को ले करके गए, और पूरी तरीके से इन्होंने उनका परचार परशार किया और महिद्दिन नगर के तो चर्चित नाम हैं ही आज अंतरास्टिय अस्तर पर इनकी ख्याती प्राप्त है वो कोई और नहीं हमारे शाथ है श्री इस्वर करुंजी आपका बहुत स्वागत है और यह हमारा कोशिश है महिद्दिन नगर नामा इसमें हम महिद्दिन नगर से जुड़े हुए जो भी लोग हैं चाहे वो कला के छित्र में हो चाहे वो शाहित विज्ञान या शिक्षा के छित्र में हो उन लोगों को हम इस मंच पर लाते हैं और उनका एक जीवन दर्शन या फिर शातकार कह लेजिए हम अपने दर्शकों के सामने प्रस्तूर्ट करते हैं क्योंकि जीवन का कोई भरोसा नहीं आज हैं कल नहीं हमारे नजरिये से इसे देखा जाए तो यह कोई मार्केटिंग की चीज या ऐसा कुछ नहीं है बहुत ही भ एक जो पिता और पुत्र का जैसा लगाव रहता है बिल्कुल रहा है मेरे उपर और यही कारण रहा कि मैं आपसे इतना जूड़ पाया और महियो दिन नगर नामा जब शुरू हुआ तो सबसे पहले इस कड़ी में सबसे पहले रहमान आप बने तो सर आपको सबसे पहले त कि आपने एक ऐसा सीरियल लाया है जो महितिन नगर नामा नाम से और आपकी यह कोशिस निश्चित रूप से हमारे इस छेतर के लिए बहुत बड़ी उपलब्धी होगी क्योंकि बहुत सारी प्रतिभाएं हमारे एक छेतर में हैं उन प्रतिभाओं को सही धंक से सामने खाया है तो निश्चित रूप से इस राहनिये है और मैं इसके लिए आपको बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं साथ-साथ इस बात के लिए भी मैं इश्वर को धन्यवाद देता हूं कि इस कड़ी की पहली कड़ी के रूप में आपने मुझे चुना और इस तरह से यह कह अगवन जी जब वो टीवी पे गए इंडिया टीवी पे और पहली रिपोर्टिंग जब उन्होंने चेनने से करने शुरू की तो पता नहीं कि उनको भी मेरी ही आद आई और उनका कि श्वर जी आपका मैं एक मिनट का ही सही एक बाइट लेके करूंगा और आज सौरभ ने है कि ये मोहिदिन नगर नामा जो है मोहिदिन नगर लगभग तीन सौ वर्ष पुराना ये कस्पाई शहर है जिसकी अस्थापना अफगान सरदारों ने की थी और वो अफगान सरदार जो उसमें हुआ करते थे उनकी बहुत बड़ी चलती थी क्योंकि शेर साह सूरी का एक शमशेर नाम के जो सरदार रहे उनकी काफी चर्चा है और उन्होंने मोहिदिन नगर का जो आज भी शमशेर पहले से जो अरही रुगन और जिर नवस्था में है वही उनका पहले सा तो आप समझ सकते हैं कि मोहिदिन नगर की इतनी बड़ी पहचान है और किसी समय में अवध दिरुद जो आप सुनते हैं वो सरक इसी रास्ते से जाती थी हाजीपुर से लेकर किसी रास्ते से लोग मंگाल तक जाते थे तो ऐसे मोहिदिन नगर को जिसकी बड़ी उपक्षा हूई है मोहिदिन नगर इतना पुराना है लेकिन थाना पुराना लेकिन die सपि नह के नहीं बढ़ पाया तो निश्चित रूप से आपका यह जो सीरियल है यह जो सीरीज होगा वो इस और भी एक बहुत हिसारता कदम होगा मैं इसके लिए बहुत बढ़ाई देता है आपको सर जब एक नाम उमरता है इश्वर करून तो मैं सच बोलू तो सबसे पहले मैंने आपको सोशल मीडिया पे देखा था और सोशल मीडिया आने के बाद जब आपके बारे में जाना तो आपसे सहसा मिलने के उतकंठा हुई और आपसे मेल चुल बढ़ने लगा फिर मैं आपके सक्षित्र जहां हिंदी को ले करके आपने एक मकाम बनाया डक्षिन तक की यात्रा की और रास्ट्री या अंतरास्ट्र अस्तर तक आपने इन चीज़ों को आगे बढ़ाया तो वहां तक जाने में एक मुहिदिन नगर देखा जाया जैसे कि आपने अभी-भी बोला कि भई अभी भी कितने अभावोशे ग्रशीत है हमारा इलागा तो और उस समय तो और भी पल पल पे दर्द रहते होंगे एक कराहसा उठता होगा लेकिन उन जीजों को लेकर के आपने उस समय उसमान सिप्ता से लेकर आप आगे बढ़े और वहां तक की आपने यात्रा पूरी की तो कितना शंगहश पूर्ण जीवन था क्या था कैसे था तो रह संशेप में हमारे दर्शक को बताईए देखिए मेरा तो ये हिरदयस्थल मेरा घर है और पिता के नाम पे मैंने इस स्थान को हिरदयस्थल मेरे पिता जी का नाम पंडी ठेदर नाडए अचा था और किसी जमाने में हम लोग बहुत बड़े जमिनदार थे और जो यहाँ शंशेर खाह हैं उन्होंने ही हम लोग जमिनदारी दी थी लेकिन कालंतर में हम लोग बहुत ही निरधर हो गए हो गरीब हो गए हमारे दूसरे जो मेरी बहने हैं, उन्होंने जमीन तारी देखी, उन्होंने बहुत बड़ा घर देखा, उन्होंने पिता का भी सुख बहुत अच्छे से पाया, लेकिन मेरे हिस्से में ये सारा कुछ तब तक स्वापत हो चुगा था, तो ना जमीन द्रबच गई थी, ना घ वर्ष की वस्ता में था, तो उनका निधन हो गया, तब से लेकर के ये जिम्मेवारी मेरे खुद के कंदे पर रही कि मैं अपनी मा की भी देखवाल करूं, मा भी मेरी काफी बुड़ी थी, मैं अकेला बेटा हूँ, और इसके पहले वो तीन बच्चों को खो चुकी थी, ब परिवार करते हैं, तो वेक्टि के समूँ में समूँ दो से कम में तो फिर वेक्टि हो जाता, तो ये समझ लिए इतना छोटा समूँ था, मैं और मेरी मां और इस जोपड़ी में यही पर हम लोग रहा करते थे, खुद ही पढ़ना, पढ़ने के साथ साथ कुछ उपारजन भी करना, ताकि परिवार चले, खेती के लिए दोर के जो हमारी जमीन है वहाँ भी जाना, तो ये सब मैं करता रहा, और इस बीच में एक चीज रहा कि मेरी मां ने बहुत मेरे उत्साह को बढ़ाया, मेरे पिताने भी मेरे उत्साह को बढ़ाया था, और पढ़ाई में ठीक था मुझे फर्स डिविजन मिला था यहां और शुरू से मुझे लोग एक तेजस्वी चातर कहते थे तो समाज का बड़ा सही योग मिला और धीरे धीरे मैं आगे बढ़ता गया मैंने अपनी पढ़ाई पूरी की और इस चेतर में बहुदिनर चेतर में यह कहना थोड़ा बड़ बोलापन होगा लेकिन आपकी जानकारी के लिए ज़रूर बता हूँगा कि चार-चार डिग्रियां लेने वाले बहुत कम लोग हैं मैंने एकनोमिक्स और रा राठा इनवरसिटी में रर्ण्वार था उसके घुए हम मैं पर बहुत मैं लोग करना करना नहीं चाहते थे , पिर मैंने अमब्या किया और वकदा मैं नेउड करना एक चार्वार बहुत dennisक्ण में लोग की और दो झान के सरकारी कोई भी विग्न हो बादा उन सब इजियों को पार कर उपलब्धी दिलवाई देती है और फिर वो करने के बाद मैंने LLB भी किया फिर उसके बाद मैंने कही हिंदी में में किया तो इस तरह से ये सारी डिग्रियां मैंने ली और साथ साथ काम करता रहा पत्रकाडिता में काम करता रहा सर्कुलेशन मेनेजर रहा जनता प्रहडी पत्रकाखवार का तिरुटबानी में लिखता रहा इस तरह से काफी संखर्षपुर्ण जीवन रहा और कही बार तो ऐसे होते थे कि सुबह में जो खाया है रात में क्या खाएंगे नहीं खाएंगे वो मिस्तिती थी लेकिन उसमें भी दिन बिद्दे गए कटते गया है और मैं इस मुकाम पर पहुँच पाया तो मैं महिदी निगर की मिट्टी हवा और पानी का और यहां के सारे लों का करतागे हूँ उन्होंने मुझे उत्साह सबने बढ़ाया इसकूल में मेरे लिए फिस माफ कर दिया गया तो जमीन से जुडा रहा हूँ और वो गिलावा बनाने की बात हो या फिर गेहू काटने की बात हो कहिए कि खुले खेत में सोने की बात हो खाट पे सोने की बात हो उसकी जड़ाई पुगाई एक काटने की बात हो उसको तॉलने की बात इस तरह से अलुआ सुथनी यह सारी चीजों से मैं जुडा रहा और वो सब मेरे लेखन में बाद में इन सारी चीजों ने मेरे लेखन को संप्रिक्त किया और परिपक को भी किया जो मुझे लोग परियता दिलाता रहा है बिल्कुल जैसा कि आपके नाम से ही दिरिश्टिक वोचर होता है कि इश्वर करुन मतलब आपके कई गीत मुझे पढ़ने का उश्वागे मिला है आपके गीतों को मैंने आवाज भी दी है जो यूट्यूब पे बहुत परचलित दी हुई थी और आपके गीतों से और आपके लेखन शैली में एक जो करुना की बयार बहती है न वो बहुत नस्दीक से परिलक्शित होता है तो इस शब्द की आगे मतलब इश्वर के साथ करुन कितनी तारतम में था ये एक अचानक सा हुआ या इसके पीछे एक सोची समझी क्या था दर्शक जानना चाहते है ये क्या हुआ कि एक समय था आज भी वो है कि सहितिकार लोग अपना एक उपनाम रखते थे जैसे हरिवन सराय बच्चन रामधारी सिंग दिन कर या ऐसे बहुत सारे नाम आपने सुने हो गया मेरे पिता का भी उपनाम था और वो लिखते थे पंडित थिरदा नारा अंजा प्रसून और वो भी महकावी लिखने वाले थे बहुत सारे उनकी लिखियों कुस्तके उसमें रही प्रकाशित नहीं हो पाई लेकिन उस दौर में काफी कुछ नहीं नहीं लिखा तो मैं ये देखता था कि मुझमें भी लिखने पढ़ने का तोड़ा सा ये लगा तो मैं लिखूँ पढ़ू तो क्या लिखूँ तो मैंने अपना नाम पिता के हिसाब से वो प्रासून थे और आप समझ सकते हैं कि जो घोर-गरीवी में रहने वाला जो हो करुणा के अलावे और क्या सोच सकता है तो उसमें मेरे लिए करुण रसी मुख्य था तो मैंने अपना राम रखा मेरा स्कूल में नाम लिखाय गया था पंडित इश्वर चंद्र विद्या सागर जा और ये बड़ा लंबा नाम था तो फिर मैंने उसमें जोड़ा पंडित इश्वर चंद्र विद्या सागर जा करुण तो ये इतना लंबा नाम हो गया था कि लगता था कि ये व्याभारिक नाम नहीं है तो फिर मैंने इसको मध्यपद लोपी समास चब मुझे थोड़ा ज्यान हुआ आठमा नौवा में तो मैंने इसको पंडित इश्वर चंद्र जा करुण को पंडित शवर भी मैंने हटा दिया और इश्वर चंद विद्या सागर में ये जानकारी मिली कि विद्या सागर तो मैं हूँ नहीं विद्या सागर उनको टाइटिल में ली थी और उन्हीं के नाम पे मेरा नाम रखा गया था क्योंकि मेरे पिता जी वहीं कलकत्ता विश्विद्याले से ही उन्होंने अचारज की डिग्री ली थी वहां जाके ली थी जिसकी तस्वीर आज भी है तो वहां वो प्रहावित थे इस्वरचंद विद्यासागर जीसे तो मुझे थोड़ा सा हटा है कि पंडित बनूगा तो लिखूँगा और इस तरह से मैंने ईश्वर और अंत वाला जो था करुण उसको मध्यपद लोपी समास जिसको बोलते हैं तो मैंने ईश्वर करुण अपना नाम रखना शुरू किया और वही नाम मेरा काफी लोग प्रि का जब उसके जीवन की अंग्राईयां लेने लग जाती है किशोर आवस्था में और योवनारंब जब होता है उससे मैं कई तरह के ख्याल आते हैं उस एजबे एक किशोर को ये ख्याल आता है कि मध्यपद लोपी समास का मैं यहां पर उप्यूग करूँ अपने नाम की शर साहितिकार का जो जन्म होता है उसका बीजारोपन किस तरीके से होता है इन्होंने जो अभी पिछले इन्होंने अपनी वाकियांश बोला उसमें बहुत कुछ दिखता है एक साहितिकार का जन्म कैसे होता है और नो डाउट कि आपको क्या करना है कैसे करना है यह बहुत पहल उपरी आवरेन है, मैं यह अब दिखाना चाहूँगा, यह देखिए, शाहित सरजन की समकालेंता, अभी नंदन गरंत कभी आपको पढ़ने का मौका मिले, तो आप यह बुक्स जरूर पढ़िएगा, और इसके लावा, हमारे पास से एक और बुक्स रखी हुई है, एक और द इस रूप में याद रखते हैं, यह एक बहुत बड़ी उपलब्दी है, और मयुदिन नगर की जो धर्ती है, वो धनवानों से भड़ी पड़ी है सर, धनवानों से भड़ी पड़ी है, कोई डाउट नहीं, यहाँ करूरपती और अडपती लोग रहते हैं, लेकिन उन्हों सर, सबसे बड़ा धनवान वही व्यक्ति है, आप उसे किस नजरों में देखते हैं सर,